आईए बच्चों देखते अगला सवाल सवाल इस तरह से दरजल अददी सिलसिले में सवाल या निशान की जगा कौन सा अदद आएगा यहाँ पर अददी सिलसिला दिया हुआ है अगर गोर से देखा जाए तो इस अददी सिलसिले में कुछ एक तालूक है तो यहाँ पर हमको दिखाया दे रहे हैं कि 8 और 27, 64, 125 यह किसी ना किसी आदात के क्यूब है मकब है तो 8 है यह 2 का है 27 यह 3 का क्यूब है 64, 4 का क्यूब है 125, 5 का क्यूब है अब यहां से एक तरतिब से हम गए 2, 3 इसके पात 4, 5 और इसी तरह से यहाँ पर 6 तो हम देखेंगे कि 6 का क्यूब इसमें से कौन सा आता है तो क्यूब भी बोले तो किसी आदत को उसी आदत से अगर तीन बार जब किया जाए तो आने वाला जवाब उस अदत का क्यूब होता है, मकाब होता है जैसे 6, 6, 36 और फिर 36, 6 करेंगे 36, 6, 6, 6, 36, carry 3, 6, 3, 80, पर प्लस 3, 21, इसी तरह से 216 यहाँ पर देखेंगे 216, यहाँ पर जो अंसर आएंगा 216, अभी यह इतने सारी तरतीव से करने से अच्छा है कि हमें minimum 1 to 10 यह क्यूब याद होने चाहिए, उसी तरह से square भी याद होने चाहिए, 1 to 30 तक तो फिर आसानी के साथ देखते साथ एक नजर में अपनी को जवाब हो, सामने आ जाता है